durg जिला डाक कर्मचारी सहकारी साख मर्यादित के durg संभाग की वार्षिक सम्मेलन रविवार को bhilai में संपन्न हुआ। इस सम्मेलन में सदस्यों और पदाधिकारियों के बीच लंबी चर्चा हुई, जिसमें संस्था को और मजबूत बनाते हुए सदस्यों को और ज्यादा लाभ दिलाने पर विचार विमर्श किया गया। साथ ही साल भर के लेखा जोखा भी अध्यक्ष द्वारा बताया गया तथा वार्षिक लेखा जोखा का कॉपी सभी सदस्यों को उपलब्ध कराई गई। अध्यक्ष द्वारा मीडिया को सम्मेलन की जानकारी देते हुए बताया गया कि संस्था किस तरह से कार्य करते हुए अपने सदस्यों को आर्थिक मदद करती है और सदस्यों का भरपूर सहयोग प्राप्त होता है। इसी के साथ आने वाले समय में संस्था को और मजबूत बनाया जाएगा, जिससे सदस्यों को ज्यादा से ज्यादा लाभ दिलाया जा सकेगा।
हमारे डाक विभाग में कर्मचारियों के लिए एक संस्था बनाई गई है वेलफेयर की, durg जिला डाक कर्मचारी सहकारी समिति durg संभाग। वहाँ उस संस्था में हम करीब 225 मेंबर हैं अभी वर्तमान में। तो जिस किस जो भी संस्था के सदस्य बनते हैं उन्हें हमारी संस्था से करीब पाँच लाख रुपया लोन दिया जाता है संस्था के सदस्यों को। और हर वर्ष जो है एक आम सभा का आयोजन रखा जाता है, जिसमें लेखा जोखा एक साल का जो भी लेन देन होता है, लोन दिया जाता है, वो हिसाब किताब वो रखते हैं और आम सदस्यों को यहाँ पे आम सभा में आमंत्रित किया जाता है। और जो भी कोई प्रस्ताव रहता है, यहाँ सदस्य द्वारा कोई मांग रहती है कुछ उन्हें मतलब जो है लाभ के लिए, संस्था के हित के लिए, तो वो हम यहाँ पे आम सभा में पारित करते हैं, उसके बाद वो लागू होता है। वेलफेयर में तो ऐसा है, किसी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो संस्था द्वारा पच्चीस हज़ार रुपया सहयोग राशि दिया जाता है और लोन पाँच लाख रुपया दिया जाता है। और आकस्मिक लोन जो तीस हज़ार अलग से इमरजेंसी में जब किसी को अचानक ज़रूरत पड़ जाए तो उन्हें जो है तत्काल दिया जाता है। बाकी जो लोन है हर महीने दस तारीख को संस्था मीटिंग होती है, डायरेक्टर की मीटिंग होती है, इसमें हम टोटल ग्यारह डायरेक्टर है। तो वो संस्था वो दस तारीख के मीटिंग में वो लोन पास किया जाता है और लोन का ब्याज एकदम नार, नॉमिनल नॉर्मल ब्याज होता है हमारे यहाँ संस्था में, कोई किसी प्रकार चक्रवृद्धि ब्याज नहीं रहता। तो ये हमारा जो है वेलफेयर का काम संस्था द्वारा किया जा रहा है डाक कर्मचारी द्वारा। आज आम सभा का कार्यक्रम है। इस आम सभा में मुख्य अतिथि अतिथिगण उपस्थित है और आम सदस्य कार्यक्रम में उपस्थित है। तो साल में एक बार होता है, सब लोग एक जगह इकट्ठे होते हैं, बहुत अच्छा लगता है एक गैदरिंग की तरह। तो ये काम तो आदमी करता है काम, लेकिन ये एक अच्छा पर्व कहना चाहिए। तो हम यही कल्याण का कल्याणकारी कार्य हमारे सारे सदस्य मिलके जो सहयोग करें, सबके सहयोग, सभी सभी का सहयोग है, इसलिए ये जो है संस्था चल रही है। ऐसा ही सहयोग मिलते रहेगा तो हो सक संस्था और आगे बढ़ेगी।